Welcome to SHUKLA STUDYPOINT। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDYPOINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत जो परीक्षाएं हो रही हैं उनमें परीक्षा हुई है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय की। आपको बता दूं कि इससे पहले मैंने बॉयज़ वाला पेपर सॉल्व करवाया था, तो आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि सर जी जो है, अ, गर्ल्स वाला भी सॉल्व करवा दीजिए। बहुत अधिक मात्रा में आपके कमेंट्स आए हैं, तो उन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने सोचा कि आपके लिए लाइव क्लास ही दे दी जाए, आपको एक प्रकार से इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवा दिया जाए ताकि जो अगली परीक्षा आपकी आने वाली विभिन्न विश्वविद्यालय की उनके लिए हेल्पफुल हो सके। साथ ही साथ आपको अपने उत्तर की जांच भी आप कर सकेंगे और ये पता लगा सकेंगे कि किस प्रकार से हमने प्रश्न किया था और हमारे उत्तर क्या सही है या फिर गलत है, कितने सही हैं कितने गलत हैं, इसका अंदाज़ा आपको लग जाएगा। तो जितने आपके सही होंगे आप कमेंट करिएगा, मैं इन सभी के आंसर को बताने का प्रयास करता हूँ। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर बस कर दीजिएगा। B A B S C B com second semester sorry second year third semester के लिए यह आपके लिए पूर्ण रूप से समर्पित क्वेश्चन पेपर रहेगा। 2022-23 का क्वेश्चन पेपर है, ये अनिवार्य प्रश्न पत्र ही है, यानी को करिकुलर यानी कंपलसरी क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, जिसमें मानव मूल्य और पर्यावरण आपसे पूछा जाता था। ये आपका वस्तुनिष्ठ होता है यानी कि ऑब्जेक्टिव होता है human values and environmental studies का, ठीक है। विभिन्न विश्वविद्यालयों में, लगभग सारे विश्वविद्यालयों में आपके स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में आपका यही एक प्रकार से बी ए थर्ड सेमेस्टर में रखा गया है human values and environmental studies. तो सभी विश्वविद्यालयों में यही पूछा जाना है और यही प्रश्न आपके आते हैं। अधिकतर प्रश्न आपके लगभग सारे के सारे प्रश्न हमारे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर से ही आए हुए हैं इस क्वेश्चन पेपर में, या भी आप देखेंगे ओनली फॉर, uh, गर्ल्स के लिए या एक प्रकार से आपके लिए तो मैं ऐसा नहीं है, ये केवल यूनिवर्सिटी से, अ, रिलेटेड क्वेश्चन पेपर है। तो ये गर्ल्स और बॉयज़ उन लोगों ने बांटा, यूनिवर्सिटी ने, अ, लड़कियों के लिए अलग पेपर बनाया था, लड़कों के लिए अलग पेपर बनाया था, ठीक है। राम मनोहर लोहिया में ऐसा होता है। बाकी विश्वविद्यालयों में एक प्रकार से गर्ल्स बॉयज़ का कोई फंडा नहीं, तो ये चिंता मत करिएगा। तो आपका भी पेपर ऐसा ही आ सकता है, चाहे आप गर्ल्स हैं चाहे बॉयज़ हैं। इंपॉर्टेंट आपके विभि-, दूसरे विश्वविद्यालयों के लिए सभी के लिए है। बाकी जो हमारे 2024 की छात्र छात्राएं आएंगे उनके लिए भी ये गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। चलिए मैं प्रारंभ करता हूँ। 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिनमें से आपको केवल और केवल मतलब कि आपको करने तो 100 होते हैं, लेकिन अगर आप 33 या 40%, कुछ विश्वविद्यालय 33% पासिंग मार्क रखते हैं, कुछ 40 रखते हैं, इतना आप पा जाएंगे तो आप पास हो जाएंगे बड़े आराम से। और मेरे हिसाब से अगर आपने मेरा मॉडल पेपर देखा होगा, लगभग आप 60% से ऊपर, अ, जो है कोई भी एक मॉडल पेपर अगर आप देखें तो 60 प्लस आप करके आए होंगे, ये निश्चित तौर पर आप ध्यान रखेंगे। चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है। बताएं सभी लोग फटाफट से करेक्ट आंसर क्या होगा। क्योटो प्रोटोकॉल जो संबंधित है यानी Kyoto protocol is related to, तो ये संबंधित है किससे भाई? पर्यावरण संरक्षण से। मैंने बार बार आपको चिल्ला चिल्ला करके बताया था, इन्वायरमेंटल, अ, कंजर्वेशन से रिलेटेड है। Option number C correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है भाई, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न आपका क्या है? अगला प्रश्न आपका क्योटो ऑफ Kyoto protocol is belong to, यानी कि क्योटो प्रोटोकॉल में क्योटो संबंधित है। क्योटो किससे संबंधित है भाई? तो क्योटो जो संबंधित है आपका किस शहर से संबंधित है, यानी क्योटो एक स्थान है और ये कहाँ का स्थान है ये आपसे पूछ रहा है। तो ये स्थान है आपका जापान से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल C option is right answer. Next question देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखेंगे तीसरा नंबर। अगला प्रश्न आपका, तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है कि माता-पिता के रूप में हमें अपने पुत्र और पुत्री को सिखाना चाहिए, बताएं। फटाफट से पूछा गया आपसे कि as a parents we should teach our son and daughters. Correct answer इसका क्या होगा? मूल्य आधारित जीवन जीना बिल्कुल सिखाना चाहिए। भारतीय परंपरा और मूल्यों का आदर करना, ये तो भाई बिल्कुल जाहिर सी बात है। और भारतीय कानूनों का पालन करना भी चाहिए, यानी इन सभी चीज़ों को अपने बच्चों को सिखाना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, उपर्युक्त सभी, D option is right answer. सारे के सारे प्रश्न पूछे गए हैं मेरे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर से। अगला प्रश्न है world environmental day is celebrated on, यानी विश्व पर्यावरण दिवस। मैंने बताया था ये प्रश्न तो आना था एकदम से हमेशा आएगा, आप रट लो एकदम से, आने वाले दस सालों तक पेपर में यह प्रश्न आपका छपना छपना एकदम से तय है, ठीक है, ba 3rd semester में। ऑप्शन नंबर पाँच जून, ये सभी बच्चे बच्चे को रटा होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, पांचवा नंबर आपसे प्रश्न पूछा गया था, ethics is the science of, यानी नैतिकता किसका विज्ञान है? सौंदर्य का विज्ञान है क्या नैतिकता? नहीं है भाई। सत्य का विज्ञान है? नहीं है। मन का विज्ञान भी नहीं, मन का विज्ञान और इसका सबका विज्ञान है, व्यवहार का विज्ञान है, सब आपका मनोविज्ञान है। आत्मा का विज्ञान, ये सब मनोविज्ञान है आपका। जो आचरण होता है, जो कंडक्ट होता है, इसका विज्ञान होता है आपका एथिक्स। तो ethic is the science of conduct, यानी नैतिकता आचरण का विज्ञान है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा पांचवे का। छठवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। छठा नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, इथोस का अर्थ क्या है? इथोस मीन्स, इथोस माने आपको मैंने इथोस और एक और बताया था, सब दो शब्द मैंने बताए थे, आपको शायद याद आ रहा होगा, ठीक है, मॉडल पेपर में। तो ये आपका किसका है भाई? इथोस का मतलब क्या होता है? बिल्कुल आचरण से conduct is right answer, A option. जिसका क्वेश्चन पेपर है उसके अभी तक लगभग सारे प्रश्न ही सही जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है भाई। अगला प्रश्न है wings of fire was written by, अग्नि की उड़ान यानी विंग्स ऑफ फायर एक पुस्तक है, किसने लिखा है? मैंने बार बार बताया था एपीजे अब्दुल कलाम से लगभग चार पांच प्रश्न आपसे बनने वाले हैं, स्वामी विवेकानंद से चार पांच प्रश्न लगभग आते हैं, महात्मा गांधी से चार पांच प्रश्न आते हैं। मैंने आपको मॉडल पेपर में ऑलरेडी आपको बताया था। तो एपीजे अब्दुल कलाम की बात की तो इन्हीं की पुस्तक है the wings of fire, okay, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आठवां नंबर प्रश्न देखेंगे, what is meant by the जो है बताएं फ्रेज, यानी जो वाक्यांश होता है C S R, C S R की फुल फॉर्म आपसे पूछ रहा है। सी एस आर वाक्यांश का क्या अर्थ है? मैंने आपको सी माने होता है आपका कारपोरेट, एस माने होता है आपका सोशल और आर माने होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि corporate social responsibility. Option number इसका ए करेक्ट आंसर होगा, निगमित सामाजिक उत्तरदायित्व। ऑप्शन नंबर निगमित लिखा है, नियमित होना चाहिए यहाँ पर, वैसे सॉरी निगमित ज़्यादा बेटर रहेगा। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, नौवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। नौवां नंबर प्रश्न आप देखेंगे, What did Gandhi ji mean by Swaraj, यानी गांधी जी का स्वराज से क्या तात्पर्य था? गांधी जी का स्वराज से क्या तात्पर्य था भाई? देश के लिए स्वतंत्रता, स्वशासन के लिए, या पूर्ण स्वतंत्रता, या देशवासियों के लिए स्वतंत्रता। बिल्कुल freedom for the meanest of country man, option number D. ये प्रश्न मैंने आपको मॉडल पेपर में रखा था एक दिन पहले वाले में, आपने देखा होगा। ये प्रश्न हूबहू आपका, हूबहू लगभग सारे प्रश्न आपके आए हुए हैं। अगला प्रश्न आपका, what is the name given to buying and selling thing on the internet, यानी इंटरनेट पर वस्तुएँ खरीदने और बेचने का क्या नाम है? मैंने बोला था ई कॉमर्स, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका e commerce right answer, C option is right answer. ग्यारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, Abul Kalam was the dash president of India from 2002 to 2007, यानी कि अबुल कलाम जो थे वो 2000 से लेकर के 2007 तक भारत के राष्ट्रपति थे। चौथे राष्ट्रपति थे आपसे पूछा जा रहा है, तो चौथे राष्ट्रपति थे भैया, ये ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। बारहवां क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे, मतलब कि स्पिरिचुअली रिफर्स टू, यानी आध्यात्मिकता का अर्थ क्या होता है? एक ईश्वर से, या वह धर्म जिसे कोई अपना मानता है, या फिर हर किसी किसी के भीतर असंतोष जनक गहरी इच्छा तथा जिस प्रकार से व्यक्ति उस इच्छा का समाधान करते हैं वह आध्यात्मिकता होती है, या फिर एक ऐसा विश्वास या एक ऐसा साझा, मतलब कि एक साझा विश्वास प्रणाली के संदर्भ में पवित्र के माध्यम से महत्व की खोज। तो पवित्र के माध्यम से महत्व की खोज, एक साझा विश्वास प्रणाली, बिल्कुल एक साझा विश्वास प्रणाली ही होती है आध्यात्मिकता, जो कि क्या करती है, वो क्या करती है, किस संदर्भ में, पवित्र के माध्यम से महत्व की खोज करती है। और खास करके एक ईश्वरीय संबंधित तो है ही, लेकिन एक ईश्वर कहना उतना ज़्यादा तर्कसंगत नहीं होगा आपका। वह धर्म जिसे कोई अपना मानता है, तो धर्म आध्यात्मिकता, धर्म तो आध्यात्मिकता से संबंध होता है, लेकिन एक प्रकार से आध्यात्मिक चीज़ें जो होती हैं धर्म के अंतर्गत ही होती हैं, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो है बी ऑप्शन थोड़ा सा लग रहा है, वह धर्म जिसे कोई अपना मानता है, ठीक है, यह भी आध्यात्मिकता, तो ये धर्म का मानना हो जाए, आध्यात्मिकता एक विचार होता है, और विचारों की बात अगर देखें तो यहाँ पर, यहाँ पर विश्वास प्रणाली आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका बैठ रहा है। अब यूनिवर्सिटी क्या मानती है वो उसके ऊपर डिपेंड है, लेकिन 90% से लेकर के आपका 99.99% आपका डी करेक्ट आंसर हो सकता है, मतलब है ये एकदम से कंफर्म है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तेरहवां नंबर आपका प्रश्न है, what is the wife's name of Bill Gates? Bill Gates की पत्नी का क्या नाम था? बिल गेट्स की पत्नी का क्या नाम था भैया? बिल गेट्स के पत्नी का नाम क्या था? मेलिंडा गेट्स। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखने का प्रयास करेंगे। चौदहवां नंबर आपका प्रश्न आ चुका, द ब्रिबरी एक्ट यानी bribery act 2010 UKBA came into face in force in, यानी कि रिश्वत अधिनियम 2010 यूकेबीए कब लागू हुआ था? तो रिश्वत अधिनियम के बारे में मैंने आपको बताया था कब लागू हुआ था भैया, ये लागू हुआ था आपका जुलाई 2011 में। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे। पंद्रहवां नंबर प्रश्न आ चुका, Azim Premji founded, Azim Premji founded, Azim Premji के द्वारा स्थापित किया गया क्या? तो अजीम प्रेमजी, अजीम प्रेमजी फाउंडेशन के स्थापक हैं, ऑप्शन नंबर ए। इस प्रश्न के को मैंने हूबहू रखा था। अगला प्रश्न आपका आ चुका सोलहवां नंबर, अजीम प्रेमजी के अध्यक्ष मतलब डैश के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं टाटा कंपनी के, Birla company, Wipro. Wipro is right answer. Wipro के मालिक हैं अजीम प्रेमजी, अध्यक्ष भी हैं और मुख्य कार्यकारी अधिकारी भी हैं, ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ठीक है, यानी सीईओ जिसको बोलते हैं। क्लियर, आप देखते हैं सीईओ यहाँ पर लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे। सत्रहवां नंबर प्रश्न है, Microsoft started by Bill Gates was related to, Bill Gates के द्वारा स्थापित माइक्रोसॉफ्ट संबंधित है, किससे संबंधित है भाई? तो किससे संबंधित है फटाफट से देखने का प्रयास करेंगे। बिल्कुल सॉफ्टवेयर से, option number A correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे। अठारहवां प्रश्न आपसे पूछा गया, ethics is a dash science, आचार नीति एक विज्ञान है, किसका विज्ञान है? मैंने बोला था मानक यानी नॉर्मेटिव साइंस है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। उन्नीसवां नंबर प्रश्न देखेंगे, ethics considered the dash of goodness, यानी आचार नीति डैश को उत्तम मानता, तो आचार नीति किसको उत्तम मानता भाई? आचार नीति जो होती है मानकों को उत्तम मानती है, स्टैंडर्ड। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा उन्नीस का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ चुका है बीसवां नंबर आप प्रश्न देखेंगे, the word ethics is derived from Greek Greek word, नैतिकता शब्द ग्रीक शब्द से लिया गया है, बताइए किस शब्द से लिया गया नैतिकता शब्द जो है? बीसवें का करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से बताने का प्रयास करें। बिल्कुल इथोस शब्द से लिया गया है, option number A correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है इक्कीस number, according to Swami Vivekananda education should aim at, यानी विवेकानंद के अनुसार शिक्षा का उद्देश्य कैसा होना चाहिए? तो विवेकानंद महाराज जी के अनुसार शिक्षा का जो उद्देश्य होना चाहिए जीवन निर्माण के लिए, मानव निर्माण के लिए और चरित्र निर्माण, तीनों के लिए शिक्षा उन्होंने बताई थी। मैंने आपको बताया था शिक्षा शास्त्र में भी इन बातों को, option number D correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है बाईस नंबर प्रश्न देखेंगे, Swami Vivekananda was pupil of, यानी कि स्वामी विवेकानंद किसके शिष्य थे भाई? तो ये रामकृष्ण परमहंस जी के शिष्य थे, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर था बाईस का। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन में पूछ, मतलब कि इस क्वेश्चन में पूछा गया था आपके पेपर में कि APJ Abdul Kalam underlined importance of which type of education, APJ Abdul Kalam ने किस प्रकार की शिक्षा को महत्व रेखांकित किया था? तो उन्होंने मूल्य आधारित शिक्षा को रेखांकित किया है। वैल्यू बेस्ड शिक्षा इज राइट आंसर. वैज्ञानिक शिक्षा नहीं लगाएंगे, साइंटिफिक शिक्षा पर उन्होंने नहीं जोड़ दिया था। जब आप शिक्षा साथ पढ़ेंगे तो इसका क्लियर आंसर आपको पता चल जाएगा।
एपीजे अब्दुल कलाम जो है उन्होंने मूल्य आधारित शिक्षा पर ज़्यादा बल दिया, यानी कि एपीजे अब्दुल कलाम अंडरलाइन किस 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 किसको किसको करते हैं, तो वैल्यू बेस्ड एजुकेशन की बात करते हैं वो, ठीक है, मूल्य आधारित शिक्षा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। तो बी ऑप्शन जिन्होंने लगाया उनको एकदम से नंबर मिलेगा, जिन्होंने वैज्ञानिक लगाया उनका नंबर कट जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है 24 नंबर प्रश्न आप देखेंगे, from whom APJ Abdul Kalam called for moral sensitivity, यानी कि अबुल कलाम अब्दुल कलाम आज़ाद ने किससे नैतिक संवेदनशीलता पैदा करने का आह्वान किया था? देखिए माता पिता और शिक्षकों दोनों से किया था। ऑप्शन नंबर इसका सी लगा दीजिएगा, ए एंड बी दोनों। मैंने बताया था जब ऐसी कंडीशन आए तो लगभग आपका 90% ए और बी करेक्ट आंसर होता ही है। तो 24 का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं 25 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पच्चीसवां प्रश्न आप देखेंगे, स्वामी विवेकानंद यानी कि what was the questions that Swami Vivekananda asked Shri Ram Krishna at their first meeting. Swami Vivekananda ने श्री कृष्ण मतलब रामकृष्ण परमहंस से उनकी पहली मुलाकात में क्या प्रश्न पूछा था? मैंने आपको बताया भी था कई बार कि उन्होंने पूछा था कि क्या आपने ईश्वर को कभी देखा है, क्या आपने ईश्वर को देखा, हाउ यू सीन गॉड, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। Option number A correct answer होगा। हूबहू प्रश्न आपका आ गया। अगला प्रश्न आपका Gandhian principles concerning wealth and wealth creation was based on, ये प्रश्न भी मैंने रखा था। धन तथा धन का सृजन से संबंधित गांधीवादी सिद्धांत पर आधारित था, ट्रस्ट ट्रस्टीशिप का सिद्धांत आधारित था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा 26 का। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, 27 नंबर आप देखेंगे, 27 नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, according to Gandhi ji the universal human value of Ahimsa thought to be cultivated in dash levels, यानी गांधी जी के अनुसार अहिंसा के सार्वभौमिक मानवीय मूल्यों को डैश स्तरों में विकसित किया जाना चाहिए। देखिए 27 नंबर का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अंतर्राष्ट्रीय, व्यक्तिगत, राष्ट्रीय तीनों स्तरों पर। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, ऑल ऑफ the above. जिन्होंने डी लगाया होगा उनको करेक्ट आंसर मतलब उनको नंबर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है 28 नंबर प्रश्न आप देखने का प्रयास करेंगे, which of the following did Gandhi ji describe as his two जो है लंग्स, यानी निम्नलिखित में से वर्णन मतलब किसका वर्णन गांधी जी ने अपने दो फेफड़ों के रूप में किया था? तो उन्होंने सत्य और अहिंसा को दो फेफड़ा बताया अपना, अहिंसा एंड ट्रुथ। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है उनतीस नंबर प्रश्न, डब्ल्यू डब्ल्यू एस मतलब कि W W F W W W stand for, यानी डब्ल्यू डब्ल्यू का तात्पर्य क्या है, फुल फॉर्म क्या था, world wide wide bed web होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। ये इंटरनेट से रिलेटेड आप डब्ल्यू डब्ल्यू करके सर्च नहीं करते हैं, वही है ये। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तीस नंबर प्रश्न है, करप्शन अफेक्ट्स निगेटिवली ऑन, यानी भ्रष्टाचार का नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, देश की अर्थव्यवस्था पर पड़ता है, बिल्कुल ठीक है, कार्य संस्कृति पर भी पड़ता है भ्रष्टाचार का प्रभाव, और सेवाओं पर भी करता पड़ता है, देश की जो सेवाएं होती है उस पर भी भ्रष्टाचार का नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, ऑल ऑफ the above, उपरोक्त तो सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखेंगे इकतीस नंबर प्रश्न है आपका, what is the full form full name of doctor A P J Abdul Kalam. Doctor A P J Abdul Kalam का पूरा नाम क्या है फटाफट से बताएंगे। तो उनका नाम है अबुल पाकिर जैनुल अब Abidin Abdul Kalam. Option number B correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, बत्तीस नंबर पर से पूछा गया था, what are the cases of corruption, भ्रष्टाचार के क्या कारण है। बत्तीस नंबर का करेक्ट आंसर क्या, भ्रष्टाचार का क्या कारण है भाई? देखिए भ्रष्टाचार जो होता है आर्थिक सुरक्षा से ज़्यादा होता है, इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी के कारण से क्या होता है, भ्रष्टाचार बढ़ जाता है खास करके, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए ज़्यादा बेटर है लगभग सभी में से, लेकिन आयकर की उच्च दर से भी कभी-कभी लोग भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार करते हैं, ठीक है, ताकि उसको छुपा सके पैसे को, लेकिन ए ऑप्शन ज़्यादा बेटर लग रहा है तो ए लगा दीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तैंतीस नंबर आप प्रश्न देखेंगे। तैंतीस नंबर प्रश्न है, टू अवॉइड साइबर फ्रॉड, मतलब कि वन शुड, यानी कि साइबर धोखे से बचने के लिए अपना पासवर्ड किसी से साझा नहीं करना चाहिए भाई, बिल्कुल नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं करना चाहिए। किसी कोई भी कंपनी आपका पासवर्ड नहीं पूछती है, ना यूट्यूब पूछेगा ना गूगल पूछेगा, तो कभी भी किसी को अपना पासवर्ड ज़िंदगी में मत बताना अगर आपका कुछ भी चलता होगा तो, ठीक है, नहीं आप फंस जाओगे। केवल पारिवारिक सदस्यों के साथ साझा करना चाहिए, केवल रक्त संबंधियों के साथ नहीं, किसी किसी को भी ना बताएं, कोई ज़रूरत नहीं बताने के लिए, ना आपके घर वाले रिसिया होंगे मतलब कि गुस्सा होंगे, ठीक है। ये यहाँ पर केवल दो तीन मित्रों को साझा कर दे, किसी को मत बताएं भाई, पासवर्ड कभी बताना ही नहीं चाहिए किसी को, ठीक है। अपना कोई भी करीबी भी क्यों ना हो तो उसको भी मत बताइएगा। अगला प्रश्न आपका है चौंतीस नंबर, चाहे गुस्साए जाए तो कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन कभी भी बताना मत। अगला प्रश्न आपका निगमित प्रशासन है, यानी कि कारपोरेट गवर्नेंस इज द, फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे, निगमित प्रशासन है। करेक्ट आंसर क्या होगा चौंतीस का, निगमित प्रशासन क्या है भाई? देखेंगे उपभोक्ता संरक्षण कानून, यानी कि consumer protection law, option number इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पैंतीस नंबर देखेंगे, what is cyber security, cyber सुरक्षा क्या है? साइबर सुरक्षा क्या है भाई? देखिए साइबर सुरक्षा मेलवेयर से सुरक्षा प्रदान करती है, साइबर सुरक्षा साइबर आतंकवादियों से सुरक्षा प्रदान करती है, बिल्कुल ठीक है, दोनों ठीक है। साइबर सुरक्षा साइबर हमलों में से एक प्रणाली की रक्षा, मतलब कि एक प्रणाली की रक्षा करती है, ठीक है, बिल्कुल जो है डू मतलब all of the above, option number D correct answer होगा, उपयुक्त तो सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ चुका है छत्तीस नंबर प्रश्न आप देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है which oblique are not beneficial for students, यानी विद्यार्थी के लिए लाभदायक नहीं है। तो अत्यधिक समय फेसबुक पर सक्रिय रहना बिल्कुल लाभदायक नहीं है, अत्यधिक समय व्हाट्सएप पर सक्रिय रहना ये भी नहीं जरूरी है, ठीक है। तो ये दोनों आपके क्या हो गए, मतलब ये दोनों ठीक ही हैं इस प्रश्न के हिसाब से, बाकी गलत है, ठीक है। बाहरी खेलों में अनिच्छुक रहना, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, option number D all of the above. Correct answer क्या होगा भाई, ऑल ऑफ द एबव. कौन सा प्रश्न आपका है ये, आपका प्रश्न है छत्तीस नंबर, बिल्कुल विद्यार्थी के लिए लाभदायक ये तीनों चीजें नहीं है, ऑप्शन नंबर डी।
सैंतीस नंबर आप प्रश्न देखने का प्रयास करें। सैंतीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है कि global warming is related to, यानी कि वैश्विक तापन संबंधित है। वैश्विक तापन किससे संबंधित है भैया? तो वैश्विक तापन आपका संबंधित है किससे? वो वातावरणीय ताप वृद्धि से संबंधित है, ठीक है, यानी ग्लोबल वार्मिंग जिसको कहते हैं उसी को वैश्विक तापन बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका B, increase of atmospheric temperature. Next question आपकी स्क्रीन पर आ चुका है अड़तीस number, gas highly response responsible for global warming. वैश्विक तापन के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी गैस कौन सी है? तो वैश्विक तापन के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी गैस कौन सी है? CO2, carbon dioxide. यही वातावरण को सबसे ज़्यादा गर्म करती है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे उनतालीस नंबर प्रश्न है, to conserve environment conservation one should, यानी कि पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रत्येक व्यक्ति को क्या करना चाहिए? पौधों मतलब पौधारोपण करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। ईंधन चलित वाहनों का प्रयोग कम करें, साइकिल का प्रयोग करें, बिल्कुल। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, ऑल ऑफ the above, यानी कि उपयुक्त तो सभी। चालीस नंबर प्रश्न देखेंगे, एग मार्क इज अ ग्रे मतलब कि गारंटी ऑफ स्टैंडर्ड, यानी एग मार्क जो है मानक की गारंटी देता है, गुणवत्ता की यानी क्वालिटी नापने का एक प्रकार से एग मार्क जो मोहर लगता है एग मार्क का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इकतालीस नंबर देखेंगे, which firm has Ratan Tata just invested in on जो है टेंथ फरवरी टू थाउजेंड सिक्सटीन, यानी कि 10 फरवरी 2016 को रतन टाटा ने अभी किस फर्म में निवेश किया है? तो उन्होंने किस फर्म में निवेश किया भाई? उन्होंने किया है इन जो है इनविक्ट्स ऑन्कोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड में। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बयालीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, there are dash basic element of Tata, मतलब आपसे पूछ रहा है कि तत्वाज ऑफ क्रिएशन, यानी सृष्टि के मूल तत्व हैं, बताएं सृष्टि के मूल तत्व कौन से? तुलसीदास जी की एक चौपाई मुझे इस उत्तर के रूप में याद है कि जल क्षिति पावक गगन समीरा और पंच तत्व बिल बना सरिया। सृष्टि के जो मूल तत्व हैं वो पांच होते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी लगा दीजिएगा, ठीक है। तो पांच तत्व सृष्टि के हैं। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, अगला प्रश्न आप देखने का प्रयास करेंगे फटाफट से। अगला प्रश्न क्या है? What is an ethical daily, मतलब बताएं फटाफट से क्या करेक्ट आंसर है। नैतिक दुविधा क्या है? नैतिक दुविधा क्या है इनमें से? देखिए नैतिक दुविधा क्या होती है भाई? नैतिक दुविधा देखें, नैतिक दुविधा क्या होती है? मूल्यों के बीच में जो नैतिक संघर्ष होता है वही होता है moral conflict between values. Next question आपका आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न क्या है? Which is the मतलब कि ethical issues of cyber security, यानी साइबर सुरक्षा का नैतिक मुद्दा कौन सा है? चवालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल option number D is right answer, यानी गोपनीयता का आक्रमण, हैकिंग, इसके अलावा फ्रिजमेंट में कॉपीराइट, ये सारी चीज़ें होती हैं। ऑल ऑफ the लगा दीजिएगा चौवालीस का। अगला प्रश्न आपका आ चुका है पैंतालीस नंबर प्रश्न क्या पूछा गया था? प्रश्न है कि पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द के किस शब्द से मतलब की हुई है? तो एक प्रकार से पर्यावरण की जो शब्द की उत्पत्ति हुई है वो हुई है आपकी एनवायरोनर से हुई है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न आपका छियालीस नंबर देखेंगे। प्रश्न आपका है कि प्रथाओं का समूह जो स्वास्थ्य को संरक्षित करने के लिए किया जाता है उसको क्या कहते हैं? उसको स्वच्छता बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, हाइजीन कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो प्रथाओं का समूह जो स्वास्थ्य को संरक्षित करने के लिए किया जाता है उसको स्वच्छता बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सैंतालीस नंबर आप प्रश्न देखेंगे, the term biosphere refer to, यानी कि बायोस्फीयर शब्द का क्या अर्थ है? बायोस्फीयर का मतलब क्या होता है? वायुमंडल और स्थलमंडल, जल स्रोत या पादप और जानवर या चट्टाने और खनिजे। तो बायोस्फीयर यानी कि बायोस्फीयर का मतलब क्या होता है? वायुमंडल और स्थलमंडल। ठीक है, option number D correct answer होगा। अड़तालीस नंबर आप क्वेश्चन देखेंगे, the term ecosystem was proposed by, यानी कि पारितंत्र शब्द किसके द्वारा दिया गया था? तो ये जो है एजी टांसले के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, जो है टांसले महोदय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं, उनचास नंबर प्रश्न आपका आ चुका है। Energy is commonly measured in, सामान्यतः ऊर्जा का मापन किसमें होता है? तो कैलोरी में होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, इसकी इसको ऐसे लिखा था के ए सी एल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आपका आ चुका है green tribunal office is located, हरित प्राधिकरण कार्यालय कहाँ पर स्थित है? बताएँ फटाफट से। ग्रीन ट्रिब्यूनल ऑफिस जो है ये कहाँ पर स्थित है भाई? तो ये आपकी स्थित है कहाँ पर? नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। इक्यावन नंबर प्रश्न है, which is not environmental concern, यानी कि आपसे कह रहा कि कौन पर्यावरणीय चिंता नहीं इनमें से। वैश्विक तापन एक पर्यावरणीय चिंता है, ओजोन परत का क्षरण भी हो रहा है, ये भी पर्यावरणीय चिंता है, अम्ल वर्षा भी हो रही है मथुरा वगैरह के एरियाज में, ताजमहल का रंग पीला पड़ रहा है इसी कारण से, तो ये भी एक प्रकार से पर्यावरण की चिंता का कारण है। विकास जो होता है, डेवलपमेंट, ये उतना चिंता का कारण है जितना ये तीनों है। बाकी विकास के द्वारा भी चिंता का विषय होता है, अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट ना हो, सतत विकास ना हो, तो इसके लेकर के फिर चिंता होती है। लेकिन वैश्विक तापन ज़्यादा चिंता करने की चीज़ें हैं, ओजोन परत बहुत ज़्यादा चिंता करने की बात है, अम्ल वर्षा भी इसी प्रकार से है। विकास बहुत कम होता है, विकास को हम संतुलित भी कर सकते हैं, विकास को हम सस्टेनेबल तरीके से भी कर सकते हैं। ठीक है, option number D correct answer होगा इसका, विकास। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है बावन नंबर प्रश्न है, अबायोटिक इज आल्सो कॉल्ड, अजैविक को भी कहते हैं। अजैविक माने जिसमें जीव नहीं होते, भौतिक वातावरण के जितने भी तत्व होते हैं पर्यावरण के, फिजिकल एनवायरनमेंट के, वो सब निर्जीव होते हैं, इसीलिए इसको अजैविक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है तिरपन नंबर देखेंगे, in an ecosystem plants are, एक पारितंत्र में पौधे होते हैं। बताएँ तिरपन नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? तिरपन नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? एक पारितंत्र में पौधे होते हैं क्या? पौधे उत्पादक होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं। Option number A correct answer होगा। ठीक है, पौधों को जो खाते हैं उसको उपभोक्ता बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, चौवन नंबर प्रश्न है, In ecosystem secondary consumers are, पारितंत्र में द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। देखिए मैं पारितंत्र में उपभोक्ताओं की मैं लिस्ट आपको बता दूं। देखिए एक ऐसे मान लेते हैं पिरामिड बना लिया। अब प्राथमिक मतलब कि ये आपके जो है पेड़ पौधे जो हो गए, ये आपके क्या हो गए, ये आपके हो गए आपके भाई कौन से, ये है आपके उत्पादक, ठीक है, कौन है, उत्पादक हैं, कभी भूलिएगा मत ऐसे। फिर दूसरे नंबर पे आप कहते हैं पेड़ पौधों को खाने वाले, पेड़ पौधों जो खाते हैं इसको बोलते हैं प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है। प्राथमिक उपभोक्ता में आपका जैसे बकरी हो गई आपकी आ गई, जितने भी शाकाहारी के केवल और केवल शाकाहारी जितने भी प्राणी होते हैं वो प्राथमिक उपभोक्ता में आते हैं। इसके बाद में आपका आता है द्वितीयक उपभोक्ता, ठीक है। अब बकरी को कौन खा लेते हैं, मनुष्य भी यहाँ पर खा सकता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर मनुष्य जो होते हैं या बकरी जो होती है, मतलब बकरी प्राथमिक उपभोक्ता में केवल और केवल आपका जो है शाकाहारी आएंगे। और इसमें आपके आते हैं भाई किसमें, इसमें आते हैं आपके सर्वाहारी प्राणी, ठीक है। द्वितीय उपभोक्ता में कौन आते हैं, सर्वाहारी प्राणी। और तृतीयक में आपके आते हैं केवल और केवल मांसाहारी प्राणी, ठीक है। मनुष्य किस में आएगा आपका, मनुष्य आएगा सर्वाहारी में, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो मनुष्य आपका आएगा द्वितीयक उपभोक्ता में। प्रश्न क्या कह रहा है आपसे, प्रश्न यह कह रहा है कि पारितंत्र में द्वितीयक उपभोक्ता हैं, द्वितीय द्वितीय उपभोक्ता देखिए प्राथमिक आपके शाकाहारी होते हैं तो शाकाहारी होगा नहीं, पौधे आपके उत्पादक होते तो ये भी नहीं होगा, मांसाहारी आपका तृतीयक है ये भी नहीं होगा, सर्वाहारी आपका द्वितीयक उपभोक्ता, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ये omnivorous is right answer. D option जिन्होंने जिन्होंने लगाया होगा उनको नंबर मिलेगा। मैंने बार बार इस चीज़ को समझाता है, इसमें बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। One of the following concerned with conservation of forest, यानी कि निम्नलिखित में से वन संरक्षण संबंधित है। वन संरक्षण से कौन संबंधित है भाई, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा पचपन नंबर का, बिल्कुल वन संरक्षण संबंधित है आपका साइलेंट वैली, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। बाकी तो सब जानवरों के लिए खास करके व्यवस्था है। अगला क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे, कोई काजीरंगा एक सिंह के गैड़े के लिए खास करके प्रसिद्ध है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है भाई, सभी लोग देखेंगे। छप्पन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, वन जीव महत्वपूर्ण है क्योंकि वह, वन्य जीव महत्वपूर्ण है क्योंकि वह भाई क्या करता है, वह जो है जैविक नियंत्रण कारक है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे, सत्तावन नंबर प्रश्न है, a species in immediate danger of मतलब कि एक्सटिंक्शन या इज, यानी कि एक जाति जिसके विलुप्त होने का खतरा बना रहता है वो क्या कहलाती है, उसको हम बोलते हैं संकटग्रस्त प्रजाति, ठीक है। Option number A correct answer होगा इसका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, अट्ठावन नंबर प्रश्न है, which is the, प्रश्न क्या आपसे पूछा गया है, प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, which is the case of air pollution, यानी कि वायु प्रदूषण का कारक है। वायु प्रदूषण का क्या कारक है भाई, वायु प्रदूषण कारक क्या है, देखिए धुआं जो होता है स्मोक ज़्यादा प्रदूषित करता है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर। कीटनाशक जो होते हैं वो मृदा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी हैं, ठीक है। शोर जो इतना होता है आपके आपके नॉइस पोल्यूशन यानी कि वॉइस पोल्यूशन के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, मेजर पोल्यूटेड कंज्यूमिंग एजेंट यानी मुख्य प्रदूषणकर्ता कौन है इनमें से, मनुष्य, जंतु या हाइड्रोकार्बन या वृक्ष। हाइड्रोकार्बन जो गैसें होती हैं ये ज़्यादा वायु प्रदूषण करती हैं, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है साठ नंबर प्रश्न देखेंगे, लाइकेन शहरों में नहीं मिलते क्योंकि, लाइकेन शहरों में इसलिए नहीं मिलते हैं क्योंकि प्राकृतिक क्या होता है, ये सूटू के प्रभाव के कारण, ये सूटू के प्रभाव के कारण से क्या होता है शहरों में नहीं मिलते, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। इकसठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पूछा गया है, some reliable indicator of pollution यानी कि प्रदूषण के लिए विश्वसनीय सूचक है। प्रदूषण के लिए विश्वसनीय सूचक क्या है भाई, इसमें लाइकेन और मास, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है बासठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, which is the main factor of water pollution, जल प्रदूषण का मुख्य कारक क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, औद्योगिक जो व्यर्थ होते हैं यानी इंडस्ट्रियल जो वेस्टेज होते हैं यानी कचड़े होते हैं जो औद्योगिक मतलब की फैक्ट्रियों के, वो जल प्रदूषण में सबसे अधिक भूमिका निभाते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है तिरसठ नंबर प्रश्न, डीडीटी इज यानी कि डाई क्लोरो ट्राई मतलब कि डाई क्लोरो, इस प्रकार से इसका फुल फॉर्म है, मैंने आपको बताया भी था उसमें, ठीक है, इसको आप देख लीजिएगा एक बार। डीडीटी एक प्रकार से केमिकल वो है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो इस पूछा गया कि डीडीटी क्या है एक, ठीक है, बताएं भाई फटाफट से एक बार से बताने का प्रयास करेंगे। डीडीटी, डीडीटी क्या है, डीडीटी का फुल फॉर्म क्या होता है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। ये एक क्या है, एंटीबायोटिक है, उर्वरक है, या अजैव निम्नीकरण प्रदूषक है, या उपरोक्त में से कुछ नहीं है। तो ये क्या है भाई, डीडीटी क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है भाई, चलिए इसका फुल फॉर्म आपका क्या होता है, डाइक्लोरो डाईफेनाइल ट्राइक्लोरोएथेन। ओके, ये बात आप ध्यान रखेंगे। यह एक रंगहीन, स्वादहीन और लगभग इसमें गंध भी नहीं होती, यानी कि गंधहीन भी होता है, एक रासायनिक यौगिक होता है ये। आप लोगों ने इसको इंटर में अगर केमिस्ट्री पढ़े होंगे तो पढ़ा होगा, ठीक है, डीडीटी के बारे में। इसका भी सूत्र भी बनता है, एक प्रकार से बेंजीन टाइप का होता है, उस पर बनता है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो ये प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है कि ये क्या है, तो तिरसठ का करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर आपका जो सी लगा रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है, C option is right answer. Next question देखने का प्रयास करेंगे। चौसठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, which is the main sources, बताएं, which is the main sources of water and soil pollution, जल एवं मृदा प्रदूषण का मुख्य स्रोत क्या है, फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे भाई। तो कृषि उद्योग, खदान या ताप बिजली घर, ये सारे होते हैं, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है पैंतालीस नंबर, मतलब पैंसठ नंबर आपका प्रश्न है कि लवणीकरण होता है यानी कि सॉलिनेशन ऑक्योर्स ड्यू टू, फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे।
यानी कि लवणीकरण होता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल ए और बी, मैंने बताया था जब भी ऐसा लगे बोथ में तो आप वही लगा दीजिएगा, अत्यधिक खेती के कारण से, खराब अपवाह के कारण से। अगला प्रश्न आपका आ चुका है छियासठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे। छियासठ नंबर प्रश्न आपका है water pollution is caused by, यानी कि जल प्रदूषण का कारण है। फटाफट से बताएंगे छियासठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? जल प्रदूषण, जल प्रदूषण का कारण है क्या? औद्योगिक बाहिर स्राव, ठीक है, इंडस्ट्रियल जो इन्फ्लुएंस होते हैं, ऑप्शन नंबर इसका बी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, सड़सठ नंबर देखेंगे, one of the main effect of dust is to cause, यानी कि धूल के मुख्य प्रभाव का एक उदाहरण बताइए। करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल रंध्र बंद होने का एक उदाहरण है, ऑप्शन नंबर इसका बी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, अड़सठ नंबर प्रश्न है, major aerosol pollutant present in the jet plane emission is, यानी कि जेट जहाज से निकलने वाला मुख्य वायु प्रदूषक कौन है? तो कौन होता है भाई? बिल्कुल ऑप्शन नंबर इसका बी फ्लोरोकार्बन, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, उनहत्तर नंबर प्रश्न आपका है, नई दिल्ली के वाहनों से कौन सा रोचक प्रदूषक नहीं निकलता है? नहीं निकलता है बात कर रहा हूँ, उनहत्तर करेक्ट आंसर क्या होगा? राख नहीं निकलती है, बाकी सारी गैसें आपकी निकल सकती हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया है, सत्तर नंबर आपका प्रश्न है, मियन एयर पोल्यूटेड इज, यानी वायु प्रदूषक है इनमें से मुख्य वायु प्रदूषक। वायु प्रदूषक नहीं पूछ रहा है, वायु प्रदूषक नहीं पूछ रहा है, यहाँ पर मुख्य वायु प्रदूषक। मैं बात करूँ अगर मुख्य वायु प्रदूषक की, सबसे ज़्यादा अगर कोई गैस, सबसे ज़्यादा गैस अगर वायु प्रदूषित करती है तो वो गैस है आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। बहुत सारे लोग भ्रमित हो जाते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में, एकदम से हंड्रेड परसेंट आप ये जान लो। मैं आज क्लियर कर देना चाहता हूँ, सीओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड जो होती है, जहाँ पर आप धुआं वुआं ज़्यादा देखते हैं, जैसे आपने लकड़ी जलाया उससे धुआं निकल रहा है, या वाहनों के जो धुआं निकल रहा है, उन सभी से सीओ गैस ही निकलती है और इन्हीं से पोल्यूशन ज़्यादा फैलता है, ठीक है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड सर्वाधिक वातावरण को प्रदूषित करने वाली गैस है, यानी कि यह जो है क्या करती है, वातावरण को सबसे ज़्यादा वायु की गुणवत्ता में कमी लाती है, वायु को प्रदूषित करती है कौन? सीओ सबसे ज़्यादा। बात किया है सी ओ टू की, तो सी ओ टू सबसे ज़्यादा वातावरण को गर्म करने के लिए जानी जाती है, ठीक है। वायु प्रदूषक तो है ही सी ओ टू, लेकिन वातावरण को गर्म करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण गैस है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो सबसे आपसे पूछेगा वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार महत्वपूर्ण गैस कौन सी सबसे ज़्यादा, तो कार्बन डाइऑक्साइड है। लेकिन आपसे पूछे सर्वाधिक मात्रा में वायु प्रदूषित करने वाली गैस कौन सी, तो कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सी ओ है। अगर आपसे पूछता है यहीं पर कि सबसे ज़्यादा ओजोन लेयर को खतरा पहुंचाने वाली गैस कौन सी है, तब आप बताते हैं सी एफ सी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ये तीनों प्रश्न आप ध्यान रखेंगे, हमेशा एग्जाम में आपके पूछे आते हैं और आप डाउट में इस प्रश्न का उत्तर गलत करके आते हैं, जबकि बहुत सरल प्रश्न आपका होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, तो इसका सत्तर का आपका एक करेक्ट आंसर होगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है कि मुख्य अथवा सर्वाधिक वायु प्रदूषण होता है, बताएं।
इकहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर आपके बिल्कुल ठीक है, ऑटोमोबाइल और रोचक मतलब ऑटोमोबाइल रेचक और उद्योगों के जो रसायन होते हैं उनसे, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। बहत्तर नंबर प्रश्न आपका, the effect of pollution is first and most marked on, प्रदूषक का पहला और सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है। पर कहा करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। इन सभी पर एक स्थान की प्राकृतिक वनस्पति पर भी पड़ता है, प्राकृतिक संतुलन भी पड़ता है वातावरण के, और प्राकृतिक जो भू रासायनिक चक्र होता है उस पर भी पड़ता है। Option number D all of the above. Next question आपकी स्क्रीन पर आ चुका है तिहत्तर नंबर। तिहत्तर नंबर आप प्रश्न देखने का प्रयास करेंगे। डिफॉरेस्टेशन विल डिक्रीज, यानी कि पेड़ की कटाई घटाती है। पेड़ के काटने से क्या होता है? रेनफॉल कम होता है, ऊर्जा मतलब कि एक प्रकार से वर्षा कम होती है। पेड़ों की वजह से वर्षा अधिक मात्रा में होती है, अगर पेड़ों की कटाई कर देंगे तो वर्षा कम होने लगेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका आता है चौहत्तर नंबर आपका प्रश्न है, लाइफ विदाउट एयर is, यानी कि वायु के बिना जीवन क्या होता है? ऑक्सीकरण से मुक्त या ऑक्सीजन ही हो जाता है, या जीवन के समय मतलब कि जीवन के समय में कमी आती है, या असंभव है, जीवन इम्पॉसिबल है। तो वायु के बिना जीवन एक प्रकार से क्या है? वायु के बिना एक प्रकार से आप क्या हो सकते हैं? वायु के बिना जीवन जो है एक प्रकार से असंभव, चूंकि प्राण वायु का नाम ही है एक प्रकार से, तो एक प्रकार से इम्पॉसिबल भी हो सकता है। लेकिन आजकल वैज्ञानिकों का कुछ कहा नहीं जा सकता है, वो क्या-क्या चीज़ें कर ले, आजकल तो सारी चीज़ें उपलब्ध करवा दी है। तो एक प्रकार से यहाँ पर इस प्रश्न में बी ऑप्शन भी हो सकता है। इसके अलावा जीवन के समय में कमी भी, तो इसमें थोड़ा सा एक प्रकार से देखेंगे कि यहाँ पर अगर ऑक्सीजन की बात करता तो असंभव हम लगा देते, क्योंकि ऑक्सीजन के बिना आप नहीं रखेंगे, जी वायु के बिना भी। अब वायु की बात करें तो वायु अगर नहीं रहेगी तो जीवन संभव नहीं रहेगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे, क्लियर है। तो डी ऑप्शन इसका भी लग सकता है, बी ऑप्शन भी लग सकता है। अब इन दोनों में से क्या होगा ये थोड़ा सा यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करेगा, ये प्रश्न थोड़ा सा वैसा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पचहत्तर नंबर आपका प्रश्न आ चुका है, एक्टिवली मूविंग ऑर्गेनाइज मतलब कि ऑर्गेनिज्म इज मतलब in aquatic system are known as, जलीय तंत्र में आसानी से गति करने वाले जीव क्या कहलाते हैं, उनको क्या बोलते हैं भाई? जलीय तंत्र में आसानी से गति करने वाले जो जीव होते हैं वो होते हैं आपके फोटोप्लैंक्टन। ऑप्शन नंबर इसका बी होगा पादप प्लवक। Option number B is right answer. Next question आप देखते हैं, छिहत्तर नंबर आपका प्रश्न आ चुका है भाई। छिहत्तर नंबर प्रश्न आपका क्या होता है, पारितंत्र में होते हैं, बताएं पारितंत्र में क्या होता है? इकोसिस्टम इंक्लूड्स जैविक और अजैविक घटकों से मिलकर के पारितंत्र का निर्माण होता है, biotic and abiotic components. Next question आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सतहत्तर नंबर देखने का प्रयास करेंगे। किसी खाद्य श्रृंखला में पहली कड़ी हरे पादप होते हैं क्योंकि वे क्या करते हैं, वो क्या करते हैं भाई, केवल उन्हीं में सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति से उपस्थिति में वायुमंडल की सी ओ टू को स्थिर करने की क्षमता होती है, या वे मिट्टी मृदा में भली प्रकार स्थित होते हैं, या फिर वे विस्तृत रूप से वितरित होते हैं। किसी खाद्य श्रृंखला की पहली कड़ी हरे पादप होते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें उसके लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। सतहत्तर नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D is right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न आपका अठहत्तर नंबर आ चुका है। प्रश्न क्या है आपका? Which is, which of the following habit, habitat is most unsuitable for primary productivity in, प्राथमिक उत्पादकता के लिए निम्न में से कौन सी स्थिति सबसे अनुपयोगी होती है? फटाफट से बताने का प्रयास करें। करेक्ट आंसर क्या होगा? अठहत्तर नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? अठहत्तर, बिल्कुल सी ऑप्शन is right. गुफा जो होती है, केव, गुफा नहीं पूछ रहा, अनुपयोगी पूछ रहा है, यानी प्राथमिक उत्पादकता के लिए निम्न में से कौन सी स्थिति सबसे अनुपयोगी होगी? तो सबसे अनुपयोगी गुफा होगी। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। चले अगला प्रश्न आपका क्या आ चुका है भाई? जल चक्र को नियंत्रित करता है, जल चक्र को नियंत्रित करता है, फटाफट से बताएं कौन नियंत्रित करता है भाई? बिल्कुल वन नियंत्रित करता है जल चक्र, सॉरी जल चक्र को कौन नियंत्रित करता है? हाँ बिल्कुल, क्योंकि जंगल के कारण से ही वर्षा होती है और प्लैंक्ट जो है, प्लैंकटन्स जो होते हैं, प्लवक जो होते हैं, वह भी एक प्रकार से कहीं ना कहीं पे जल चक्र को नियंत्रित करते हैं। जल चक्र को नियंत्रित एक प्रकार से या तो वन करेगा या फिर प्लवक करेंगे, क्योंकि प्लवक जो होते हैं, प्लैंकटन जो होते हैं, वो एक प्रकार से जो आधारभूत उनका प्लैंकटन जो होते हैं, मछलियों के भोजन होते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो या फिर इनमें से बी होगा या फिर सी होगा, मेरे हिसाब से यहाँ पर सी होना चाहिए। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्योंकि जल चक्र से बात की जाए रिलेटेड तो आपका वो प्लवक होना चाहिए। ठीक है, प्लवक is right answer, C option इसका करेक्ट आंसर होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका अस्सी नंबर प्रश्न आप देखेंगे। प्रश्न आपका घास स्थल इकोतंत्र यानी पारितंत्र में संख्या का पिरामिड होगा। तो ये एक प्रकार से संख्या घास स्थल इकोतंत्र में जो संख्या का पिरामिड होगा कैसा होगा भाई? वो होगा आपका सीधा। कैसा होगा पिरामिड? वो होगा आपका सीधा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा अस्सी नंबर का। अगला क्वेश्चन है आपका इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे। ऊर्जा का पिरामिड होता है, पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा सीधा होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए लगा दीजिएगा, मैंने आपको बार बार बताया था। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है बयासी नंबर प्रश्न आप देखेंगे। पादप प्लवक होते हैं, पादप प्लवक क्या होते हैं भाई? पादप प्लवक आपके स्वपोषी होते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका तिरासी नंबर प्रश्न है, इकोसिस्टम हैज टू कंपोनेंट्स, पारितंत्र के दो घटक कौन कौन से? जैविक और अजैविक। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। बार बार मैंने बताया था ये प्रश्न आपका लगातार दो बार आपका ये प्रश्न आ चुका है इसमें। Food labels In an ecosystem are called, यानी पारितंत्र में खाद्य स्तर कहलाता है। चौरासी नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए पोषी स्तर। पोषी स्तर is right answer, trophic levels. Next question आपका आ चुका है, फटाफट से देखने का प्रयास करेंगे। पचासी नंबर आपका प्रश्न है, the organism at the base of food chain are, खाद्य श्रृंखला के आधारीय जीव हैं। पचासी करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी प्रकाश संश्लेषी पादप, फोटोसिंथेसिस प्लांट्स। ठीक है, option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, छियासी नंबर प्रश्न है। प्रश्न क्या है आपका भाई? प्रश्न है which one is not fertiliser, इनमें से कौन सा उर्वरक नहीं इनमें से भाई उर्वरक कौन सा नहीं, गैमेक्सिन नहीं, बाकी सारे उर्वरक हैं आपके। Option number C correct answer होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सतासी नंबर प्रश्न आपका है, निम्न में से कौन कीटनाशक नहीं है? व्हिच वन ऑफ द एक प्रकार से पेस्टिसाइड, यानी कीटनाशक कौन नहीं है इनमें से भाई? देखिए कीटनाशकों की बात की है तो आपके जो टू फोर डी है कीटनाशक नहीं, टू फोर डी क्या करता है, ये गेहूँ वगैरह में जब ज़्यादा खरपतवार हो जाते हैं तो टू फोर डी दवाई डाली जाती है। आप अपने पिताजी से पूछेंगे, अगर उन्होंने डाला होगा तो पता होगा, या आप में से बहुत सारे लोग डाले होंगे, ठीक है, खरपतवार खत्म खत्म करने के लिए। अगला प्रश्न आपका, which form of energy is not problem for pollution, यानी ऊर्जा के लिए, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सौर ऊर्जा में कोई प्रदूषण की समस्या नहीं होती, बाकी कोयला, परमाणु, पेट्रोल सभी में होती है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, तो एक प्रकार से आप लिखेंगे बॉयज़ वाला भी मैंने सॉल्व करवा दिया, गर्ल्स वाला भी होगा, तो आपके किसी विश्वविद्यालय दूसरे से हैं तो आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? फटाफट से बताएंगे, which one is maximum reason for इस जो है साउंड पॉल्यूशन। फटाफट से बताएंगे। नवासी करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी भारी ट्रक हार्न जो होगा, हैवी ट्रक हार्न, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा जब जेट वगैरह उड़ते हैं उनकी जो वो चीज़ें होती तो वो भी एक प्रकार से आ, करती हैं ध्वनि प्रदूषण, लेकिन ट्रक हार्न भी ज़्यादा करता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, नब्बे नंबर प्रश्न आप देखेंगे, which country has greater pollution मतलब कि पॉपुलेशन देन इंडिया, निम्न में से किस देश की जनसंख्या भारत से अधिक है? तो भारत से अधिक केवल एक ही देश की जनसंख्या है, चाइना की। ऑप्शन नंबर ए बी लगा दीजिएगा। देखिए चाइना जो नंबर वन पर है और भारत जो है वो नंबर दो पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इक्यानबे नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है आपका भाई, प्रश्न क्या है? राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यू एन ई पी किसके द्वारा शुरू किया गया था भाई? ये शुरू किया गया था आपका किसके द्वारा? ये शुरू किया गया था आपका संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। बानबे नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, earth power sorry earth hour कार्यक्रम संबंधित है। फटाफट से बताएंगे अर्थ आवर कार्यक्रम किससे संबंधित है भैया? तो अर्थ आवर कार्यक्रम है आपका पृथ्वी के प्रति अपने समर्पण को व्यक्त करने का सांकेतिक कार्यक्रम है। Option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था एग्जाम में कि एनजीटी का पूरा नाम क्या है? What is the full form of NGT? NGT का फुल फॉर्म होता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है, national green tribunal. Option number किस में दिया है? ए में दिया है। करेक्ट आंसर होगा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, चौरानबे नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, NGT has banned kite string made of which material. NGT ने किस सामग्री से बनी पतंग की डोर पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो नायलॉन से बनी प्रतिबंध पर लगा दिया। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, अगला प्रश्न आपका आ चुका है पंचानबे नंबर क्वेश्चन आपका आ चुका है, साइबर अपराध का नियंत्रण किया जा सकता है। फटाफट से बताएंगे पंचानबे नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल साइबर शिक्षा द्वारा, साइबर जागरूकता के द्वारा, साइबर कानून के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका तीनों करेक्ट आंसर होगा, यानी D option is right answer पंचानबे का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था छियानबे नंबर देखेंगे, साइबर अपराधों को नियंत्रित करने के लिए सरकार ने कदम उठाए हैं। फटाफट से बताएंगे कौन सा कदम उठाया सरकार ने? तो कदम उठाया भाई कौन सा कदम? सरकार जो है पुलिस थानों की स्थापना के द्वारा कदम उठाया। सरकार धोखा के लिए हेल्पलाइन मतलब साइबर सॉरी साइबर पुलिस थानों की स्थापना की गई। साइबर धोखा करने के लिए हेल्पलाइन एक प्रकार मतलब साइबर धोखा को एक प्रकार से रोकने के लिए, उसको कम करने के लिए साइबर अपराधों को एक हेल्पलाइन स्वीकार किया गया। इसके अलावा साइबर कानून भी बनाया गया। तो ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा, all of the above. Next question आपका है सत्तानबे नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, वायु गुणवत्ता इंडेक्स क्या है, यानी कि what is air quality index बताएं। वायु, वायु गुणवत्ता इंडेक्स क्या है भाई? तो वायु गुणवत्ता इंडेक्स ये है ध्वनि प्रदूषण के बारे में बताता है, या, या वायु की गति में सल्फर को मुख्यतः मापता है, या फिर ये एक प्रकार से आपके क्षेत्र में ओजोन मतलब कि ये आपके क्षेत्र में ओजोन के स्तर को मापता है, या हवा के रंग की जांच करता है। बताएं भाई। तो वायु क्वालिटी इंडेक्स जो होता है वो यही करता है, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, यानी यह हवा के रंग की जांच करता है और उसके हिसाब से बताता है कि भाई ये प्रदूषण के बारे में खास करके वायु से रिलेटेड है, तो हवा के रंग की जांच करता है। उसके बाद में उसके बारे में उसकी एक प्रकार से जो इंडेक्स आता है उसके हिसाब से बताया जाता है एयर क्वालिटी, क्वालिटी इंडेक्स के, ठीक है। अगला प्रश्न आपका, if someone is cutting green plant you should, यदि कोई हरा वृक्ष काट रहा है तो आप क्या करेंगे? तो सबसे पहले तो आप अगर कोई हरा वृक्ष काट रहा है, ठीक है, तो क्या करोगे? पहले तो उसे काटने से आपको रोकना है। दूसरी बात, रोकने के बाद में फिर अगर मान जाता तो, तो ठीक बात है, अगर नहीं मानता तो आप वन अधिकारी को सूचित कर सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, ए और बी दोनों आपको करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका है निन्यानबे नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा ओजोन के संकेतक के रूप में सहायता करता है? बताएं, which of the following plant aid as indicator to ozone pollution. फटाफट से बताएंगे निन्यानबे करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, ठीक है, ऑल ऑफ द एबव। टमाटर, तंबाकू और तरबूज, ये तीनों के तीनों जो पौधे हैं ये ओजोन, खास करके ओजोन के संकेतक के रूप में सहायता करते हैं। कौन से? आपके जो तीनों पौधे, टमाटर का पौधा भी और तंबाकू का पौधा भी और तरबूज के तीनों पौधे ऐसे हैं जो कि ओजोन के संकेतक के रूप में सहायता करते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा, जिन्होंने डी लगाया होगा उनका करेक्ट आंसर होगा। इस प्रश्न को मैंने मॉडल पेपर में भी रखा था, आप लोगों ने देखा होगा, और ऑप्शन नंबर डी वहां पर भी करेक्ट आंसर था, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, सारे आपके करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका निन्यानबे का। सौवां प्रश्न है, वन संरक्षण अधिनियम 1980 कब लागू हुआ था?
कब लागू हुआ था भाई? तो ये 1980 में जो अधिनियम एक प्रकार से था ये लागू हुआ था करके एक अक्टूबर 1986 को। ऑप्शन नंबर इसका लगेगा जो है डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, 1986 में वन संरक्षण अधिनियम, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, अब आगे क्या बढ़ना है, आपका सौ क्वेश्चन आपका यहीं पर संपन्न होता है। तो एक प्रकार से ये आपका क्वेश्चन पेपर था जो कि मैंने आपको सॉल्व करवा दिया। इसी प्रकार से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो कि आप लगातार करते रहते हैं, ठीक है। तो वो सारे के सारे डाउट आपके क्लियर हुए होंगे। और भी फर्स्ट एड एंड हेल्थ का नहीं हुआ तो उसके लिए भी मैं तुरंत समय पाते ही आपके लिए सॉल्व करवा दूंगा पेपर भी। और भी जिस विश्वविद्यालय का पेपर होगा उसको सॉल्व करवाने का प्रयास रहेगा, तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें। ओके, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Good night, I love you.